अच्छे कहानी पर खराब फिल्म कैसे बनाई जाती है इसका उधारण है शिवाय इस कहानी पर एक सफल और अच्छी फिल्म बनने के कई तत्व मोजुद थे लेकिन इस फिल्म प्ले ने पानी के दिया शिवाय देखने के बाद हमें दो तीन action sequences और बहतरीन सिनेमाटोग्राफी ही याद रहती है शिवाय एक परवता रोही है विदेशी परवता रोहियों का एक दलाता है जिनकी मदद शिवाय करता है इसी दल की ओल्गा और शिवाय आकरशित होकर सारी सिमाय लांग जाते हैं ओल्गा गरववती हो जाती है शिवाय चाहता है कि ओल्गा बच्चे को जन्म दे ओल्गा इसी शर्थ पर बच्चे को जन्म देने के लिए राजी होती है कि वह अपने बच्चे को कभी भी देखेगी भी नहीं और बच्चे की देखभाल की सारी जिम्मिदारी शिवाय की होगी बच्चे को जन देने के बाद उलगा अपने देश बुलगारिया चली जाती है शिवाय अपनी बेटी का नाम गोरा रखता है और कहता है कि उसकी मा की रत्यू हो गई है गौरा गूंगी है आठ वर्ष की होने पर गौरा को पता चल जाता है कि उसकी मा जिवित है वह मा से मिलने की जित करती है आखिरकार शिवाय उसे लेकर बुलगारिया जाता है मा पर गौरा का अपहरन हो जाता है शिवाय को पता चलता है कि बुल्गारिया में 72 घंटे के अंदर या तो बच्चे को विश्चर व्रत्ती में धके लिया जाता है या उसके शरीर के अंग बेज दिये जाते हैं क्या शिवाय बेटी को बचा पाएगा इसका जवाब फिल्म में मिलता है संदीप शिवास्तों ने फिल्म की कहानी तो अच्छी लिखी लेकिन स्क्रिन प्ले ने सारा मजा किरकिरा कर दिया शिवाय की बेटी को गुंगी दिखाने का कोई और चित्ते ही नजर नहीं आया ओल्गा का किरदार भी ठीक से नहीं लिखा गया है पहले तो वह अपने बच्चे का चेहरा भी नहीं देखती और बाद में बेटी के लिए उसका बेसब्र होना ज़स्ता नहीं इस्क्रिन प्ले में इमोशन पेदा करनी की गुंजाईश थी जिसका उपियोग ही नहीं किया गया शिवाय और गौरा के बुलगारिया पहुशने तक भी फिल्म ठीक रहती है लेकिन इसके बाद बिखर जाती है जबकि गौरा को 72 घंटे में ढूनने वाला मिशन रोमांच से भरपूर होना था इस मिशन में गती महसूस नहीं होती क्योंकि फिल्म को बहुत लंबा खीचा गया है अंत में तो शिवाय बहुत ज़्यादा फिल्मी हो गई जब शिवाय और गौरी पर सेकड़ो गोलिया चलाई जाती है लेकिन एक भी उने नहीं लगती पीछा करने वाले और एक्षन सिक्वेंस लंबे हो गए है अजय देवगन का निर्देशन औसत दरजे का है उन्होंने हर द्रश्य में अपने आपको रखा है हर कारनामा बे करते हैं सपोर्टिंग कास्ट को उभरने का आउसर ही उन्होंने नहीं दिया है इस वज़ा से सौरब शुकला, गिरिश करनाड, विर्दास की भुमिकाएं आधी अधूरी लगती है अपने फिल्माई शॉट्स पर अजय इतने मोहित हो गए कि उन्हें हटानी की हिम्बत नहीं जुटा पाए इससे फिल्म अनावश्यक रूप से लंबी हो गई काईदे से तो यह फिल्म दो गंटे की ही होनी थी अभिने की बात की जाए तो अजय देवगन ने अपने किर्दार को कुछ ज़्यादा ही गंभिरता दे दी है हलाकि स्क्रिप्ट से उन्हें परियाप्त सहयोग नहीं मिला लेकिन जितना हो सका उन्हें किया एक्शन सिक्वेंस में वे बेतर रहे एरी का कार का भिने औस दर्जे का रहा गौरा बनी, एबिगेल एम्स दर्शकों का दिल नहीं जीत पाई और इसमें दोश निर्दे शक्का है साइशा सहेगल ने इस फिल्म से अपनी शुरुवात की लेकिन उन्हें जादा औसर नहीं मिल पाए फिल्म के स्टंट और एक्शन सिक्वेंस तारीट के योग्य हैं असीन बजाज की सिनेमाटरग्राफी अंतर राष्ट्रे स्तर्गी है फिल्म का टैटल ट्रेक छोड़ दिया जाए तो मिथुन का संगीत निराशा जनक है उनका बेग्राउंड म्यूजिक बेहद लाओड है कुल मिलाकर शिवा एक लंबी और ठका देने वाली फिल्म है जिसमें मनोरंजन के दतोधी कम है इस फिल्म को मैं पाच में से दो स्टार देता हूँ